हेलो फ्रेंड्स, आई होप आप सभी अच्छे होंगे। इस वीडियो में हम स्पोर्ट्स के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। इससे पहले भी हम लोग जो है वो ओलंपिक्स के बारे में बात कर चुके हैं। इस वीडियो में हम commonwealth, Asian, Asf इस तरह की जो गेम्स होती हैं उनके बारे में हम बात करने वाले हैं। तो अगर आपने इससे पहले वाली जो ओलंपिक्स वाली वीडियो है वो अगर आपने नहीं देखी तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, आप वहां से वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं। साथ ही साथ आप हमारी पूरी की पूरी static g k की जो वीडियोज़ हैं, राइट, वो पूरी की पूरी आप चेक कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप इसका पीडीएफ चाहते हैं तो प्लीज़ हमें Instagram पर फॉलो कर लें। Instagram का लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले है commonwealth गेम्स, राइट। तो जो commonwealth गेम्स है ये एक तरह का फेस्टिवल Sport है commonwealth कंट्रीज़ का, राइट। जो फर्स्ट commonwealth गेम हुई थी ये जो है 1930 में करवाई गई थी हैमिल्टन कनाडा में, राइट। और ओलंपिक्स की ही तरह हर चार साल बाद इसको कंडक्ट करवाया जाता है, एक्सेप्ट 1942 एंड 1946, राइट। तो इन दो सालों में ये जो commonwealth गेम्स हैं ये नहीं हुई थी, राइट। उसके बाद commonwealth गेम्स फेडरेशन है, ये ऑर्गेनाइजेशन है, यही हर एक चीज़ के रिस्पॉन्सिबल है, क्योंकि यही जो है वो commonwealth गेम्स को कंट्रोल करती है, डायरेक्ट करती है, राइट। हर एक चीज़ जो commonwealth गेम्स से जुड़ी हुई है तो यही ऑर्गेनाइजेशन जो है वो इस चीज़ के लिए, इनसे जुड़ी हुई चीज़ों के लिए रिस्पॉन्सिबल है। करंटली अगर बात करें तो 53 मेंबर्स हैं commonwealth नेशंस, राइट। मतलब कि commonwealth जो नेशंस आपस में जुड़े हुए हैं, जिनके बीच में ये commonwealth गेम्स करवाई जाती हैं, तो 53 जो नेशंस हैं वो आपस में जुड़े हुए हैं और 71 टीम्स जो हैं वो इन्हीं नेशंस से जो इनकी मेंबर है commonwealth की, राइट। तो वो वही 71 टीम्स जो हैं वो पार्टिसिपेट करती हैं इन गेम्स में, राइट। लास्ट 2018 की बात करें तो जो commonwealth गेम्स थी ये हुई थी गोल्ड कोस्ट क्वींसलैंड ऑस्ट्रेलिया में, राइट। और ये जो आप ऊपर देख रहे हैं ये उस समय 2018 में ये गोल्ड कोस्ट commonwealth गेम्स का लोगो था, राइट, या सिंबल था, आप इस तरह से कह सकते हैं। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग Asian गेम्स की तरफ देखते हैं। तो Asian गेम्स को एशियत भी कहा जाता है, ये वर्ड जो है वो आप याद रख लेंगे, राइट। और ये क्या है, तो ये एक मल्टी Sport इवेंट है जो हर चार साल बाद करवाया जाता है, राइट। और जो एशिया के एथलीट्स हैं वही इसके अंदर पार्टिसिपेट करते हैं, राइट। गेम को रेगुलेट कौन करता है, तो ओलंपिक काउंसिल ऑफ एशिया, मतलब कि ओसीए। और किसकी सुपरविजन के अंडर होता है, तो इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के अंडर जो है वो ये होता है, आईओसी के अंडर, राइट। उसके बाद एजीएफ Asian गेम्स फेडरेशन ने एक मोटो जो है उसको अडॉप्ट किया था। मोटो क्या था? तो एवर ऑनवर्ड, राइट। किसने दिया था? पंडित जवाहरलाल नेहरू। बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, ध्यान में रख लेंगे आप लोग। तो Asian गेम्स का जो मोटो है एवर ऑनवर्ड, ये किसने दिया था? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने इसको दिया था और एजीएफ ने इसको जो है वो अडॉप्ट कर लिया था, राइट। और आज तक जो है वो यही मोटो जो है वो लेकर के चल रहे हैं, राइट। नेक्स्ट बात करते हैं, the emblem is a bright full rising sun. तो ये जो आप ऊपर देख रहे हैं ये इसका एम्बलम है, राइट। इस तरह का जो सन है, मतलब ब्राइट फुल राइजिंग सन जो है वो एम्बलम में दिखाया गया है और कुछ रिंग्स जो है वो एक दूसरे के साथ इंटरलॉक्ड है, राइट। और जो इसका फ्लैग है, राइट, और जो इसका टॉर्च है, मतलब कि जिसे मशाल कहा जाता है, वो किसने दी थी, किसने प्रेजेंट की थी? जो किंग थे पटियाला के, उन्होंने ये प्रेजेंट किया था, राइट। और उसी समय से, राइट, ये जो है वो कंट्री से कंट्री जो है वो कैरी ऑन किया जा रहा है, मतलब सेम ही सिंबल, टॉर्च, फ्लैग, राइट, ये सब कुछ सेम ही जो है वो कैरी ऑन किया जा रहा है कंट्री टू कंट्री, राइट। उसके बाद द Asian गेम्स और एशियाड 2018 वर हेल्ड इन, तो 2018 में जो Asian गेम्स हुई थी वो कहाँ हुई थी? तो ये हुई थी जकार्ता इंडोनेशिया में। और जकार्ता में कहाँ हुई थी? तो पैलमबैंग, राइट। तो ये तीनों चीज़ें आप याद रख लेंगे। इंडोनेशिया में जकार्ता में, जकार्ता में कहाँ हुई थी? तो पैलमबैंग में ये हुई थी, राइट। और उन गेम्स में इंडिया जो थी वो एट्थ पोजीशन पे थी विद 15 गोल्ड्स, राइट। ये इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बट फिर आपको ये पता होना चाहिए फिर भी कि जो गेम्स हैं वो कहाँ हुई थी, राइट। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग साउथ Asian फेडरेशन गेम्स की तरफ, राइट। इसको शॉर्ट में Asf या सैफ गेम्स भी कहा जाता है, right. Like the Commonwealth Games, South Asian Federation Games is a sports festival of South Asian countries, right. तो ये जो फेस्टिवल है स्पोर्ट्स का, ये साउथ Asian कंट्रीज़ के बीच में किया, करवाया जाता है, राइट। और इसकी जो गवर्निंग बॉडी है वो कौन है? तो साउथ Asian स्पोर्ट्स काउंसिल। ये कब बनी थी? तो 1983 में बनी थी। पहली बार जो ये सैफ गेम्स हैं ये कहाँ करवाई गई थी? तो ये काठमांडू नेपाल में करवाई गई थी 1984 में, राइट। और सैफ गेम्स जो थी, राइट, 2016 में ये इंडिया में हुई थी, ये भी आप ध्यान रख लेंगे, राइट। इंडिया में कब हुई थी? तो 2016 में हुई थी। उसके बाद the eight participating countries are कौन कौन सी हैं? India, Pakistan, Sri Lanka, Bangladesh, Nepal, Bhutan, Afghanistan and Maldives, right. तो the games Form a part of the SAARC programme, right. तो सार्क अगर आप देखेंगे कि ये एक एक्सरसाइज है, राइट, जो इन इन ही कंट्रीज़ के बीच में, एट कंट्रीज़ के बीच में ये होती है, राइट। तो सार्क में कौन कौन सी कंट्रीज़ हैं? यही सेम कंट्रीज़ हैं। आप यहाँ पे फ्लैग देख सकते हैं, मालदीव्स है, नेपाल है, पाकिस्तान है, श्रीलंका है, मे बी अफगानिस्तान अब ना रहे क्योंकि तालिबान का जो कब्ज़ा है वो अफगानिस्तान पर हो चुका है, राइट। तो उसके बाद है बांग्लादेश, भूटान और इंडिया, राइट। तो ये सार्क से आप सभी की सभी कंट्रीज़ को याद रखेंगे, राइट। और इसका जो मोटो है सैफ गेम्स का वो क्या है? Peace, prosperity and progress, right. तो ये मोटोज आपको याद रखने हैं, किस किस गेम के क्या क्या मोटोज हैं। नेक्स्ट है Afro-Asian Games, राइट। तो the first ever Afro Asian Games were held in 2003, right. तो ये पहली बार 2003 में हुई थी, कहाँ? हैदराबाद इंडिया में ये हुई थी। 2007 में ये अल्जीरियस में होने वाली थी लेकिन ये कैंसिल हो गई। अल्जीरियस क्या है? तो जो अल्जीरिया है कंट्री उसकी ये कैपिटल है Algiers, right. The official mascot of the 2003 games was Sheru, right. तो ये ऑफिशियल मैस्कोट जो था उस गेम का, तो इस तरह का एक कार्टून कैरेक्टर जो था वो था और इसका नाम क्या था? शेरू। तो ये था क्या? ये एक कार्टून रिप्रेजेंटेशन थी रॉयल बंगाल टाइगर की, राइट। और आ, ये मैसेज था दोनों कॉन्टिनेंट्स के बीच में, तो मैसेज क्या था? One spirit, right, two continents one spirit. ये जो था वो मैसेज था इन गेम्स का, राइट। कब पहली बार कब हुई थी? 2003 में हुई थी और 2007 में ये अल्जीरियस में होने वाली थी लेकिन वहाँ पे ये कैंसिल कर दी गई थी, राइट। तो फ्रेंड्स आज के लिए सिर्फ इतना ही। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक और शेयर करना ना भूलें। इसी तरह की और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching.